सामुदायिक भवन नाम ने तो आप सुना ही होगा। वो भवन जिसका निर्माण सरकार के अंश से सरकार द्वारा उस सार्वजनिक जगहों पे कराई जाती है जहाँ की उसका उपयोग समाज के सर्वांगीण विकास के लिए किया जाए। सामुदायिक भवन की अनुशंसा भी विधायक स्तर के अधिकारियों द्वारा की जाती है और उसके बाद इसका निर्माण होता है। सामुदायिक भवन बनाने के पीछे सरकार का एकमात्र उद्देश्य होता है कि जब कभी भी आफत विपत या कोई वैसी विपदा आए तो इस भवन का निर्माण किया जाए या सरकारी कार्य हेतु इसे उपयोग में लाया जाए। कई जगहों पर सामुदायिक भवन मुख्यतः समाज की संस्था होती है और उसका उपयोग सामाजिक रूप से किया जाता है। लेकिन आज जो तस्वीर है वह तेघरा प्रखंड अंतर्गत रातगांव पंचायत से है। वही रातगांव पंचायत जो तेघरा प्रखंड के ठीक पश्चिमी हिस्से में लगभग तीन किलोमीटर पश्चिम अवस्थित है। आज सुबह जब हम खबर संकलन करने के लिए निकले तो हमारे सामने यही सामुदायिक भवन था और वहाँ की जो स्थिति थी उसको देखकर मेरी जिज्ञासा बढ़ गई। हम जब वहाँ पर पहुँचे तो हम देखे कि वहाँ पहुँचने के लिए एक फर्स्ट क्लास चकाचक सड़क बना हुआ है, लेकिन सामुदायिक भवन के फर्श पे, बरामदे पे हमने देखा कि वहाँ पे भूसा रखा हुआ था, भारी मात्रा में भूसा। जब वहाँ पे कुछ वैसे चीज़ थे जो निजी तौर पर थे, वहाँ ढेरों सारे ऐसी चीज़ें हमें मिली जिन चीज़ों को देखने के बाद मेरी जिज्ञासा बढ़ती गई। हमने जब पता किया तो पता चला कि इस भवन का निर्माण उस समय के बरौनी विधानसभा के विधायक राजेंद्र प्रसाद सिंह के द्वारा अनुशंसित योजना के द्वारा की गई थी, जिसके परिणाम स्वरूप इस भवन के सबसे चेहरे वाला फेस पे, यानी सबसे बाहरी भाग पे लिखा हुआ था राजेंद्र प्रसाद सिंह। फिर जब हमने अंदर देखा तो लिखा था मतदान केंद्र। हम अब स्थानीय लोगों से पूछना शुरू किया तो हमें पता चला कि ये सरकार के द्वारा अनुशंसित तेघरा प्रखंड का जब भी कोई चुनाव आयोजित होता है, चाहे वह विधानसभा का हो, चाहे वो सांसद का चुनाव हो, पंचायती स्तर का चुनाव हो, इन तमाम चीज़ों में ये मतदान केंद्र होता है, लेकिन उसके बाद यह अतिक्रमित है। हमने पता किया कि कितने ऐसे यहाँ पे हैं, तो स्थानीय लोगों ने बताया कि सर इस पंचायत में लगभग दर्जनों सामुदायिक भवन बने हुए हैं और यह सभी सामुदायिक भवन निजी तौर पर अतिक्रमण का शिकार है। फिर हमने अपना फ़ोन लगाया प्रखंड विकास पदाधिकारी को। उन्होंने कहा कि वो मेरा मतदान केंद्र होते हुए भी वह मशक्कत से उसे खाली कराई जाती है और सरकार की ऐसी व्यवस्थाएं हैं कि व्यापक पैमाने पर प्रखंड अंतर्गत कई सारे पंचायत भवन, सामुदायिक भवन जो है वह अतिक्रमण का शिकार है। अब सवाल जिला पदाधिकारी से उठता है या फिर अनुमंडल पदाधिकारी से, सर जब यह आपकी संपत्ति है तो अतिक्रमण क्यों क्यों नहीं ऐसे लोगों पर?